नमस्कार दोस्तों, मैं रूपमती वर्थे भोपाल से और आपका स्वागत है मेरे चैनल Rupa Green Garden में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। जो लोग मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दे ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो आप लोग देख सकें। तो दोस्तों, आज मैं बात करूँगी कि zucchini और Gilki को किस प्रकार लगाएँ। Gilki को कुछ लोग turai भी बोलते हैं। तो चलिए आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि कैसे मिट्टी बनाना चाहिए और कैसी मिट्टी में उनको ग्रो करना चाहिए। तो दोस्तों, ये देखिए मौसम कितना अच्छा बना हुआ है और बादल भी आए हुए हैं, लेकिन बारिश नहीं हो रही है। दिन भर से इतनी उमस और तेज़ धूप हो रही है आज। और ऐसे मौसम में देखिए हमारे प्लांट की क्या हाल हो रहा है, क्योंकि दो दिन से बारिश नहीं हुई। दो दिन पहले बहुत तेज़ बारिश हुई थी लगातार, और आज बारिश नहीं हुई, रात से ही नहीं हुई है बारिश। तो प्लांट हमारे पूरे मुरझा रहे हैं, क्योंकि पानी तो ज़रूरी चाहिए होता हमारे प्लांटों को, चाहे बारिश हो ना हो। और बारिश में तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, लेकिन अभी देखिए बारिश नहीं हुई, चौबीस घंटे से ज़्यादा हो गए हैं, तो हमारे प्लांट के फूलों की क्या हाल हो गई। इतना सुंदर लग रहा था ये सुबह, और अब देखिए बेजान जैसे हो गया। अब वैसे मौसम तो बना हुआ है, पानी बारिश हो जाए तो बहुत अच्छी बात है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो आगे लंबा ना करते हुए मैं आपको ले चलती हूँ। तो ये हमारे सीड्स है और ये Gilki के हैं, torri भी बोलते हैं इसको। और इधर जो नीचे रखे हैं ये हमारी zucchini है। ये शायद मार्केट में आप लोगों ने देखी होगी, थोड़ी ककड़ी जैसी दिखती है और इसकी सब्जी बनती है, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है इसकी। और ये ना बहुत ही गुच्छों में निकलता है, ये देखिए एकदम एक गुच्छे में पूरे एक साथ ही निकलती है। और इसके सीड्स भी मैं बता देती हूँ कि इसके सीड्स ये ऐसे होते हैं। ये मैं दुकान से लेके आई थी, जहाँ खाद बीज मिलते हैं उसी दुकान से मैं लेके आई थी। और ये हंड्रेड रुपीज़ का था, ये वाला हंड्रेड रुपीज़ का था ये पैकेट पूरा। इसमें कम से कम सत्तर पिचहत्तर सीड्स निकले थे और इससे कम वाला मिला नहीं मुझे, तो मैंने ये लिए थे। और ये दुकान में अच्छी क्वालिटी के सीड्स है, इसलिए इसमें ये कलर कर देते हैं और बहुत ही उम्दा किस्म के हैं ये वाले सीड्स। तो इनको कैसे करना चाहिए, ये दोनों इकट्ठे मैंने पहले क्या करना चाहिए, रात भर आप पानी में, कोई भी बर्तन में पानी भरकर और 24 घंटे के लिए इसको गला के रख दीजिए, या आप रात भर के लिए भी पूरी फुल नाइट इसको गला के रख दीजिए। और सुबह से एक कपड़े लीजिए मोटा, और उस कपड़े में सोक करके इसको दिन भर से लपेट के रख दीजिए मोटे कपड़े में, तो ये सीड अच्छे से जर्मिनेट हो जाएंगे।
मेरे पास दूसरे रखे हैं भीगे हुए जो मैं भिगा के रखी थी। तो दोस्तों मेरे पास ये है, ये कपड़े में ये बहुत ही मोटा कपड़ा और ये पैजामा का कपड़ा है, मैंने वही ले लिए। तो ये मेरे पास ये गीले हुए हैं। तो इससे क्या होगा, इससे थोड़ा जल्दी जर्मिनेट हो जाएगा, चार पाँच दिन में जर्मिनेट हो जाएगी। तो इसके लिए मिट्टी कैसे बनाएं हम? तो दोस्तों ये देखिए मिट्टी आप किस प्रकार बनाइए। मिट्टी में अभी हम जब बीज ग्रो करते हैं तो ज़्यादा खाद भी नहीं चाहिए, क्योंकि ज़्यादा खाद रहेगी तो हमारे जो सीड्स हैं वो जल सकते हैं। इसलिए आप खाद की मात्रा कम कीजिए। सिक्सटी सिक्सटी परसेंट आप गार्डन सॉइल ले लीजिए, सिक्सटी परसेंट जो हमारी पुरानी मिट्टी हो या नहीं हो, जो भी हो मिट्टी आप सिक्सटी सिक्सटी परसेंट ले लीजिए और फोर्टी परसेंट आप गोबर खाद ले लीजिए। अगर पुरानी गोबर खाद हो तो बहुत अच्छी है, अगर गोबर खाद नहीं है तो आप बर्मी कंपोस्ट ले लीजिए। बर्मी कंपोस्ट भी अच्छा काम करेगी, या पत्तों की खाद। इसको लेके और आप थोड़ी सी सैंड की मात्रा भी मिला लीजिए, ज़्यादा नहीं, ट्वेंटी परसेंट काफ़ी होगी। और कोकोपीट की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बारिश का समय है तो हमें सैंड की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। और आप थोड़ी सी एक मुट्ठी आप ये नीम खली ले लीजिए। ये देखिए ये नीम खली, अगर नीम खली नहीं है तो आप फंगिसाइड का पाउडर है वो भी आधा चम्मच ले सकते हैं, क्योंकि वो भी फंगस के लिए कि मिट्टी हमें अच्छी बनाना है, बारिश के दिन है तो हमारी मिट्टी में फंगस ना लगे, हमारे बीज गल के वही ना ख़राब हों, इसलिए थोड़ा सा फंगिसाइड की ज़रूरत पड़ती है। अगर ये दोनों भी ना हो तो आप एक चम्मच हल्दी मिला लीजिए। हल्दी से, हल्दी भी वही काम करेगा, हमारी जो मिट्टी है उसमें फंगस नहीं लगाएगा। तो इस प्रकार आप मिट्टी बना लीजिए, इसको मिक्स कर लीजिए। तो दोस्तों मिट्टी हमने इसमें पहले से ही डाल रखी है बना के, ये हमारे कोकोपीट के साथ में है। और आप फिर इसमें अच्छे से पील करके अच्छे से भर दीजिए और फिर आप पानी डाल दीजिए। पानी आप पहले टाइम बहुत फुल टाइम फुल पानी दीजिए। ये हमने पानी डाल लिया क्योंकि मिट्टी देखिए एकदम गीली है। हम फर्स्ट टाइम में एकदम फुल पानी डालेंगे कि पानी हमारा नीचे से निकल जाए बिल्कुल ड्रेनेज होल से। और ड्रेनेज होल बहुत अच्छे से रखना पड़ेगा, बारिश का समय है, क्योंकि अगर इसमें पानी रुकेगा तो हमारे जो बीज डले हैं वो अंदर ही अंदर हमारे सड़ सकते हैं। इसलिए आज आप जो भी कंटेनर लो उसका ड्रेनेज होल बहुत अच्छे से रखना। पहले वक्त पानी आप अच्छे से पूरा गीला करना, फिर बाद में पानी नहीं डालना है बार बार। जब हमारा ये ऊपर की सतह थोड़ी सी सूख जाए तभी पानी डालना, लेकिन मॉइस्चर बना रहे, एकदम सुखाना भी नहीं है। और बारिश के पानी में इसको नहीं रखना, कोई शेड एर, शेड एरिया में रखना है कि बारिश का पानी ना लगे।
फिर हम क्या करेंगे कि ये जो बीज लेंगे हम तो पहले हम Gilki के बीज ले लेते हैं। ये हम ज़्यादा नहीं बोएँगे हम, क्योंकि हमने पहले ही Gilki के बीज को हम सीड जर्मिनेट कर चुके हैं और हमारे यहाँ हो भी गई है। तो आप गड़ाएँगे किस प्रकार? ये जो आप इसका मुंह देख रहे हैं, जहाँ पर ये पॉइंट है उसको आप नीचे गड़ाएंगे, क्योंकि जड़ हमेशा पहले आती है, बाद में पत्ती आती है। तो जो जहाँ से मुंह निकलने वाला होता है उसको आप नीचे गड़ा लीजिए, या तो आप उंगली से ऐसे थोड़ा सा गड्ढा कर लीजिए। और गड्ढा इतना करना, बहुत ज़्यादा गहरा भी नहीं करना, ना कम करना, बस हमारा बीज डबल हो जाए, बीज गड़ जाए, इस प्रकार हमें ये ऐसे इतना गड्ढा करना है। क्योंकि ज़्यादा अंदर अगर गड़ाएंगे तो ये जर्मिनेट नहीं होगा और बीज अंदर ही अंदर सड़ जाएगा हमारा, ऊपर तक के नहीं आएगा, इसलिए ज़्यादा गहराई में भी नहीं लगाना चाहिए। बस इस प्रकार हम बस ये जो बीज है इससे डबल करेंगे। आधे में हमने ये लगा दिए हमारे बीज और आधे में हम zucchini के बीज लगाएंगे। ये देखिए, इसका भी ये वाला जो पॉइंट है ना, ये नीचे वाला पॉइंट हम नीचे गड़ाएंगे, क्योंकि इसमें जड़ें भी पहले आएगी और भी पत्तियां बाद में आएगी। और इससे बीज के डबल में इसको भी गड़ाएंगे, ज़्यादा गहराई में नहीं गड़ाएंगे। ये देखिए, बहुत ही आसान है लगाना, कोई ज़्यादा झंझट की बात नहीं है। और इसके ऊपर हम मिट्टी डाल देंगे थोड़ी सी सूखी जो हमने बचाई है। ये देखिए सूखी मिट्टी है और थोड़ी थोड़ी सी हमें इसको ढाक देना, बहुत ज़्यादा मोटी लेयर नहीं लगाना है। ज़्यादा मोटी लेयर लगाएंगे तो बीज हमारे जल्दी से जर्मिनेट नहीं होंगे और अंदर ही अंदर हमारे बीज सड़ जाएंगे, इसलिए ज़्यादा मोटी लेयर नहीं लगाएंगे, पतली पतली लेयर लगा के। और पानी, क्योंकि हमने पानी पहले से ही डाल चुके हैं, इसलिए इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालें डालेंगे, बस थोड़ा सा ऐसे छींच देंगे इस प्रकार। तो इस प्रकार आप भी लगा सकते हैं, बहुत ही आसान है ये ग्रो करना। और हमारा अपडेट बताती हूँ मैं। तो दोस्तों ये देखिए, ये zucchini के प्लांट है, ये हमने एक हफ्ता पहले लगाए थे और एक हफ्ते में ये देखिए कितने बड़े-बड़े हो गए हैं। ये ऊपर से भी तीन पत्तियां निकल गई इसकी, दो पत्ती ये फर्स्ट वाली और ये तीन पत्तियां ये। तो ये बहुत ही जल्दी जर्मिनेट होती। और अगर अच्छी अच्छे बीज आप लोगे तो हर एक बीज, ये हमने जितने बीज डाले थे सारे जर्मिनेट हो गए हैं। ये देखिए, एक भी बीज ऐसा नहीं रहा कि नहीं उगा है, क्योंकि बीज की क्वालिटी अगर अच्छी रहेगी तो हमारे प्लांट भी सारे के सारे जर्मिनेट हो जाएंगे। और मैंने Gilki भी लगाई थी, ये देखिए, ये Gilki के भी हमारे सारे जर्मिनेट हो गए हैं।
ये एक निकल रहा है, ये भी Gilki का है, ये दो आ गए हैं, दो में ये सेकंड सेकंड पत्ती आ गई है, देखिए दो पत्ती आ गई है। और इधर पीछे भी ये Gilki की है और इधर ये देखिए ये भी Gilki है, ये जर्मिनेट हो गए हैं। तो हमने Gilki के भी जितने डाले थे सब हो गए। इसकी पत्तियाँ थोड़ी सी ए, मतलब थोड़ी सी कट कट जैसी है। और ये देखिए, और ये एक zucchini का है, ये इसमें भी डल गया था तो ये भी जर्मिनेट हो गया। तो ये Gilki के हैं और ये zucchini के हैं। तो दोस्तों आप भी लगा सकते हैं। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। दोस्तों कमेंट्स करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।